Hello and welcome to Online Adda For Study for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एक बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है UP में नई शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया के बारे में, जिसको लेकर जानकारी यहाँ पे जारी कर दी गई है। UP नई शिक्षक भर्ती को लेकर एक बड़ी अपडेट सामने निकल कर आ रही है, जहां पर UP की नई शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया जून में शुरू करते हुए एग्जाम सितंबर में कराए जाने को लेकर जानकारी दी जा रही है। और ये जो खुशखबरी है वो shiksha sewa chayan aayog के माध्यम से है। जैसा कि आप जानते हैं कि 2017 से नए shiksha sewa chayan aayog का काम शुरू हुआ था। 2024 यानी कि 7 साल के अंदर नया shiksha sewa aayog अब बना है। अब आयोग बन जाने के बाद सबसे बड़ा जो इंतजार है वो यही है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा मतलब उत्तर प्रदेश नए shiksha sewa chayan aayog के माध्यम से शिक्षक भर्तियों की प्रक्रिया कब से शुरू की जाएगी। दुर्भाग्य ये था कि जैसे ही आयोग बना उसी समय कहीं ना कहीं चुनावी आचार संहिता लग गई और ऐसे में भर्तियों को लेकर काम ज़्यादा नहीं हो पाया। लेकिन बड़ी अपडेट सामने निकल कर आ रही है कि नए shiksha sewa chayan aayog के माध्यम से नई शिक्षक भर्तियों की जो प्रक्रिया है वो जून में शुरू कर दी जाएगी और इस क्रम में जानकारी भी आज ही के अलग-अलग न्यूज़पेपर के माध्यम से दी गई है। सबसे पहली जो शिक्षक भर्ती आपके सामने वो देखने के लिए मिलती है कि असिस्टेंट प्रोफेसर के रिक्त पदों की जो गणना होगी वो जून में की जाएगी। सहायता प्राप्त अशासकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर पदों पर नई भर्ती के लिए जून के अंत में रिक्त पदों की गणना कराई जाएगी। इन पदों पर भर्ती के लिए उच्च शिक्षा निदेशालय जुलाई में shiksha sewa chayan aayog को अधियाचन भेज देगा और नए shiksha sewa chayan aayog की नियमावली में यही व्यवस्था की गई है। अशासकीय महाविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर के 1017 पदों पर 2 साल से भर्ती लंबित है और इसके लिए दो हज़ार जो बाईस में विज्ञापन निकाला गया था उसकी परीक्षा भी होने वाली है। तो वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए नई असिस्टेंट प्रोफेसर शिक्षक भर्ती को लेकर, उसका भी विज्ञापन जुलाई के बाद कभी भी जारी किया जा सकता है या जुलाई में ही जारी किया जा सकता है और सितंबर अक्टूबर में इसकी जो परीक्षा है वो देखने के लिए मिल सकती है। तो बड़ी अपडेट सामने निकल कर आ रही है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश नई shiksha sewa chayan aayog के माध्यम से कि इस भर्ती को लेकर जो विज्ञापन है वो आपका जल्द जारी किया जाएगा और जो पहली शिक्षक भर्ती हो सकती है वो असिस्टेंट प्रोफेसर शिक्षक भर्ती होगी। बाकी इसके अलावा यूं तो बहुत सारी शिक्षक भर्तियां हैं जिनके विज्ञापन उत्तर प्रदेश के अंदर आने चाहिए, लेकिन देखना दिलचस्प होगा कि नए shiksha sewa chayan aayog के पास में उन शिक्षक भर्तियों के जो अधियाचन है वो कब तक आते हैं। जो भी रियल ऑथेंटिक जानकारी होगी सबसे पहले आपको दे दी जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें। Thank you for watching this video.